हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल NITEENS PEDIA पर। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं BALL BEARING के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, बीयरिंग है क्या? तो बीयरिंग एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस है जिसके हेल्प से हम फ्रिक्शन को रिड्यूस करते हैं और जो भी रोटेटिंग पार्ट्स मशीनरी के अंदर है उसको यह बीयरिंग सपोर्ट करके पावर को स्मूथली ट्रांसमिट करती है। तो यह सिंपल डेफिनेशन जो है यह बीयरिंग की होती है। तो एप्लीकेशन के हिसाब से बीयरिंग के डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जिनमें BALL BEARING सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली, यूज होने वाली बीयरिंग है। तो इसी के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यह है BALL BEARING जो कुछ इस तरह से दिखती है। इसको बोलते हैं आउटर रिंग या आउटर रेस, जो इन बॉल्स को बाहर से सपोर्ट करती है। एंड यह है इनर रिंग या फिर इनर रेज, जो बॉल्स को अंदर से सपोर्ट करती है। एंड यह रिंग्स शाफ्ट की पावर को भी ट्रांसमिट करने में हेल्प करती है। तो इनर एंड आउटर रिंग के अंदर यह जो बॉल्स है उनको सपोर्ट करने के लिए एंड उन बॉल के बीच में इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए केज का इस्तेमाल किया जाता है। तो यह है केज जो इन बॉल को इक्वी डिस्टेंस पर मेंटेन करती है। तो यह चार मेन कंपोनेंट्स है जो बीयरिंग के अंदर होते हैं। पहली है आउटर रिंग, दूसरी है इनर रिंग, तीसरी है balls and fourth one is cages. अगर हम इनर एंड आउटर रिंग्स के वर्किंग की बात करें तो अगर हमने आउटर रिंग को फिक्स किया तो मोशन ट्रांसफ़र करने के लिए यह इनर रिंग रोटेट होगी, और अगर हमने इनर रिंग को फिक्स किया तो मोशन ट्रांसफ़र करने के लिए यह आउटर रिंग रोटेट होगी। यह है बॉल्स जो स्टील के बने हुए होते हैं, जो रोटेट होके पावर को ट्रांसमिट करने का काम करते हैं। अगर एप्लीकेशन की बात करें तो ball bearing automobile industry, agriculture machinery, home appliances, aerospace engineering इस जगह यूज होती है। यह bearing radial as well as axial loading sustain कर पाती है, यानी इसके रेडियल डायरेक्शन में और एक्सियल डायरेक्शन में जो भी फोर्सेस अप्लाई होंगे यह बीयरिंग बहुत ही इजीली उनको सस्टेन करेगी और पावर को ट्रांसमिट करेगी। साथ ही में BALL BEARING के अंदर जो भी फ्रिक्शन होता है वह अदर बीयरिंग के कंपैरिजन में बहुत ही कम होता है, जिसकी वजह से इसकी जो लाइफ है वह ज़्यादा होती है। तो इस तरह से BALL BEARING की बहुत ही ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक एंड एडवांटेजेस है और इसके एप्लीकेशन के हिसाब से इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको BALL BEARING का जो कंसेप्ट है वो बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर हुआ होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए thank you so much.